हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बच्चों, आ चुका है आप सभी के कक्षा ग्यारहवीं का विषय समाजशास्त्र मतलब साइकोलॉजी का hundred percent real question paper आ चुका है बच्चों, जहां आज की इस वीडियो पे मैं आपको सभी क्वेश्चंस भी कराऊंगा और साथ ही साथ इन सभी क्वेश्चंस का पूरा मैं देख सकते हो पूरा क्वेश्चन का पूरा फुल टू फुल सोल्यूशन भी कराने वाला हूं। तो बस आप सभी को इस वीडियो को अंत तक देखना है और दिए गए सभी क्वेश्चंस की अच्छे से तैयारी कर लेनी है ताकि आप भी कल के एग्जाम में 80 में 80, जी बच्चों कल के एग्जाम में 80 में 80 ला सको। तो चलिए जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और बच्चों यदि वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और बता दूं यह वीडियो किसी भी वक्त डिलीट हो सकता है, तो यदि आपको मिल गया है तो जल्दी से डाउनलोड कर लो या कि इनमें दिए गए सभी क्वेश्चंस को अच्छे से तैयारी कर लो या लिख लो, जो करना है कर लो, बस इसको अच्छे से पढ़ लेना ताकि कल के एग्जाम में आप 80 में 80 ले आओ। ठीक है बच्चों, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको कुछ निर्देश दिए गए, यदि आपको टाइम हो तो निर्देश पढ़े, नहीं तो कोई मतलब का नहीं निर्देश, ठीक है ना। इंस्ट्रक्शन यहाँ पर आप बारकोड स्कैनर से एकदम ओरिजिनल पेपर को मिलान कर सकते हैं बच्चों। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बच्चों, आपको दिखाते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आता है आपका, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है एसे ऑन पॉपुलेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपको बताना है बच्चों एसे ऑन पॉपुलेशन पुस्तक के लेखक कौन है। तो पहला है किंग्सले टेविस, दूसरा है रॉबर्ट मलस, तीसरा है डॉटली किर्क और चौथा मैक्स वेबर। तो आप लगाओगे ऑप्शन नंबर बा रॉबर्ट मलयास, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट है घोराई एक आदिवासी बाजार किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन दिया गया है मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ या उड़ीसा। तो आप बताओगे कि जो घोराई एक आदिवासी बाजार है वह उड़ीसा से संबंधित है। किससे बच्चों? उड़ीसा से संबंधित है। प्रश्न क्रमांक तीसरा है द्वितीय अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन दिया गया है बीपी मंडल, दूसरा है काका कालेलकर, तीसरा अशोक मेहता और चौथा है बलवंत राय मेहता। तो आप बताओगे जिसका राइट आंसर होगा बच्चों आपका ऑप्शन नंबर आ बीपी मंडल होगा। ओके, नेक्स्ट है धार्मिक पहचान पर आधारित अकादम अग्रवाद है। ऑप्शन दिए गए धर्मनिरपेक्षता, राष्ट्रीयता, नागरिकता या सांप्रदायिकता। तो आप बताओगे ऑप्शन नंबर डी सांप्रदायिकता इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है औद्योगिकरण से गुजरने वाला पहला समाज है। बताना है कि ब्रिटेन है, अमेरिका, भारत या चीन। तो आप बताओगे इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर आ ब्रिटेन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है किसे लोकतंत्र का पहरेदार कहा जाता है? ऑप्शन है लोकसभा, दूसरा सेना, थर्ड है मास मीडिया और चौथा है स्वस्थ प्रशासन। ठीक है, तो आप इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सा मास मीडिया इसका हो जाएगा, जिसे लोकतंत्र का पहरेदार कहा जाता है। बच्चों यहाँ पर देख लो इंग्लिश माध्यम के जो छात्र हैं यहाँ से आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, उत्तर आपका सेम होने वाला है। ठीक है, चलिए इसके बाद हम चलते हैं तीसरे प्रश्न क्वेश्चन नंबर दो पे। निम्नलिखित रिक्त स्थानों की सही स्थान भरना है। ठीक है, पहला है संस्कृतिकरण की अवधारणा बिंदी बिंदी ने दी है। तो बताओगे कि संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है, तो आप लिखोगे एम एन श्रीनिवास। किसने बच्चे? एम एन श्रीनिवास। जिनसे अभी लिखते नहीं बन रहा होगा कि कैसे लिखे, तो आपको मैं इसका आंसर भी दिखा दूंगा। पहले आप क्वेश्चन को पढ़ लेंगे। काष्ठ शब्द की उत्पत्ति बिंदी बिंदी भाषा के मूल शब्द काष्ठ से हुई है, तो किससे हुई है? पुर्तगाली से हुई। किससे बच्चों यहाँ पर लिखोगे आप? पुर्तगाली। ओके, नेक्स्ट है प्रथम अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने सन बिंदी बिंदी में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। आप बताओगे 30 मार्च 1955 इसका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है ऑन लिबर्टी लेख द्वारा लिखा गया है, तो किसे लिखा गया है? तो आप बताओगे इस इसे लिखने वाला कौन है बच्चा? तो आप लिखोगे जॉन स्टुअर्ट मिल। क्या होगा बच्चों? जॉन स्टुअर्ट मिल होगा। ठीक है, नेक्स्ट है ग्रामीण समाज में बिंदी बिंदी की जीविका का महत्वपूर्ण साधन है। तो आप बताओगे कि ग्रामीण समाज में कृषि योग भूमि का यहाँ पर हो जाएगा उत्तर। ठीक है, अगला है भारत का सर्वप्रथम राज्य नियंत्रित टीवी चैनल है, तो आप बताओगे कि यहाँ पर आप लिखोगे दूरदर्शन है। ठीक है, तो चलो आपने इसे देखा, अब इसके बाद इसका आंसर नोट कर लेंगे। पहले का हो जाएगा एम एन श्रीनिवास, दूसरे का होगा पुर्तगाली, तीसरे का होगा 30 मार्च 1955, चौथे का होगा जॉन स्टुअर्ट मिल, पांचवें का होगा कृषि योग भूमि और छठवें का होगा दूरदर्शन। ठीक है बच्चों, लिख लिए ने। चलो इसके बाद जो इंग्लिश माध्यम के छात्र हैं इसे भी नोट डाउन कर लेंगे। ठीक है, अगला चलते हैं प्रश्न क्रमांक 3, निम्नलिखित कथनों में से सत्य अथवा असत्य कथन छांट कर लिखिए। पहला है संस्कृतिकरण में संरचनात्मक परिवर्तन होता है, तो आप बताओगे कि परिवर्तन तो होता है, तो आप लगा दोगे इसका उत्तर सत्य। ठीक है, अगला है शुद्धता और अशुद्धता जाति व्यवस्था का केंद्र बिंदु है, तो आप बताओगे कि शुद्धता और अशुद्धता जाति व्यवस्था का केंद्र बिंदु नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा असत्य। ठीक है, नेक्स्ट है सामाजिक स्थिरीकरण व्यक्तियों के बीच विभिन्नता को नहीं दर्शाता है, तो बताना दर्शाता है कि नहीं दर्शाता है, तो ये बच्चों आप सभी के लिए एक होमवर्क है। ठीक है, देखते हैं आप में से कितने बच्चे इस क्वेश्चन का सही उत्तर हमें कमेंट पे देते हैं। ठीक है, हालांकि मैं इसका जो उत्तर है कमेंट में पिन कर दूंगा, लेकिन पहले आपको भी इसका उत्तर देना होगा। नेक्स्ट है प्रदत्त पहचान और सामुदायिक भवन सर्वव्यापी होती है, तो आप बताओगे होती है, तो आप बता दोगे इसका उत्तर सत्य। नेक्स्ट है सामुदायिक पहचान अर्जित योग्यता या उपलब्धि पर होती है, तो आप बताओगे कि यह नहीं होती, तो आप लगा दोगे इसका उत्तर असत्य। अगला है बच्चों दलित आंदोलन जाति आधारित आंदोलन है, तो आप बताओगे कि जो दलित आंदोलन है जाति आधारित आंदोलन नहीं है, तो आप लगाओगे इसका उत्तर क्या? असत्य। ठीक है, इसके बाद बच्चों आता है इंग्लिश माध्यम के छात्रों का प्रश्न, तो यहाँ से इंग्लिश माध्यम के जो छात्र छात्राएं हैं इसे नोट डाउन कर लेंगे, बाकी उत्तर भी आपका सेम होने वाला है। ठीक है, इसके बाद बच्चों आता है आपका प्रश्न क्रमांक चार, जहां पर आपसे पूछा गया है, यहां पर आपको सात नंबर मिलने वाले हैं। इसमें पूछा गया है निम्नलिखित जोड़ियों का सही मिलान कर लिखिए। पहला है सत्य शोधक समाज, तो सत्य शोधक समाज क्या हो जाएगा बच्चों आपका, तो आप बताओगे ज्योतिराव फुले। तो पहला का आप इसे नोट कर लेंगे। दूसरा है द वेल्थ ऑफ नेशन, तो द वेल्थ ऑफ नेशन कौन है बच्चों, एटम स्मिथ। कौन होगा, एटम स्मिथ, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है अलगाए, तो बच्चों ये अलगाए और हरिजन ये भी आप सभी को बताना है, ठीक है ना। नेक्स्ट है आकाशवाणी और विविध भारती का विलय कब हुआ था, तो आप बताओगे कब हुआ था बच्चों, उन्नीस सौ संतावन, ठीक है। तो आप लगा लोगे उसको उत्तर, ये पचमा का हो जाएगा आपका ये, ठीक है। नेक्स्ट है बम्बई टेक्सटाइल मिल हड़ताल कब हुई थी, तो आप बताओगे उन्नीस सौ बयासी में हुई थी, तो आपका छठवें का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब बताना है बच्चों प्रबल जाति कौन सी है, तो कार्ल मार्क्स प्रबल जाति में आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों ये इंग्लिश माध्यम के छात्र हैं, इसे नोट डाउन करते चलेंगे। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक पांच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द एक वाक्य में लिखिए। पहला है भारत में वाणिज्यिक मोबाइल सेवाएं किस वर्ष प्रारंभ हुई थी, तो आप बताओगे कि भारत में वाणिज्यिक मोबाइल सेवाएं उन्नीस सौ पंचानवे, चलिए हम लिख देते हैं उन्नीस सौ पंचानवे, लेकिन आप दिक्कत मत लीजिए, अभी मैं आपको पहले पूरा क्वेश्चन बताऊंगा, इसके बाद मैं इसका आंसर दे दूंगा एक साथ, तो आप उसे लिख लीजिएगा। नेक्स्ट है ऑन क्वाइट वुड्स पुस्तक के लेखक का नाम क्या है, तो आप लिखोगे रामचंद्रा गुहा, ठीक है। नेक्स्ट है भारत में इंटरनेट का प्रयोग किस दशक में अधिक बढ़ा, तो आप बताओगे कि भारत में इंटरनेट का जो प्रयोग है सन अठारह सौ, कौन सा बच्चों, सॉरी उन्नीस सौ तिरासी में बढ़ा था, ठीक है। अगला है सार्वजनिक कंपनियों को अपने हिस्से को निजी कंपनियों में बेचने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो आप इसका उत्तर लिखोगे बच्चों निजीकरण कहलाती है, ओके। नेक्स्ट है बच्चों आपका स्वतंत्र भारत में औपचारिक रूप से वैश्वीकरण की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी, तो आप लिखोगे इसका उत्तर उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब बच्चों, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी, ठीक है। अगला है कि संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी, तो आप लिखोगे बच्चों तिहत्तरवां संविधान संशोधन। कौन सा बच्चों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन होगा इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है social change in modern India पुस्तक के लेखक कौन है, तो आप लिखोगे एन एन श्रीनिवास। कौन है बच्चों, एन एन श्रीनिवास। तो चलिए अब इसका उत्तर आप सभी को लिख लेंगे। पहले का हो जाएगा आपका उन्नीस सौ पंचानवे बच्चों, दूसरे का होगा रामचंद्रा गुहा, ठीक है, थर्ड का होगा उन्नीस सौ तिरासी, चौथे का होगा निजीकरण, पांचवें का उन्नीस सौ इक्यानवे, छठवें का होगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन और सतवें का होगा आपका बच्चा क्या होगा, एन एन श्रीनिवास हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद जो इंग्लिश माध्यम के छात्र हैं इसे यहाँ से नोट कर लेंगे और उत्तर भी आपका सेम होने वाला है, ठीक है बच्चों। अब चलिए यहाँ पर से आपके स्टार्ट होते हैं दो दो नंबर के तीन तीन चार चार नंबर वाले प्रश्न स्टार्ट होते हैं। तो आपको बता दूं, पहले मैं इन सभी क्वेश्चंस को कराऊंगा एक साथ में, समझाऊंगा, क्योंकि सभी सेट्स में जो क्वेश्चन है आगे पीछे है, इसीलिए आप यदि क्वेश्चंस को समझ लेंगे तो एक ही वीडियो के माध्यम से आपके सभी काम हो जाएंगे, ठीक है। तो पहले क्वेश्चंस को सभी कोई समझेंगे, फिर लास्ट में मैं जिस तरह इनका आंसर दिया हूं विकल्पों का, उसी प्रकार लास्ट में आंसर दे दूंगा, आप उसे एक तरफ से लिख लीजिएगा। तो प्रश्न क्रमांक छह है, स्त्री पुरुष अनुपात का अर्थ क्या है। देख लीजिए यहाँ पर से आपको दो दो नंबर मिलने वाले हैं। अतः पूछा गया जन्म अथवा मृत्यु दर का अर्थ क्या है। <clears throat> तो आपको बताना है स्त्रियों में जो पुरुषों का अनुपात होता है उसको आपको यहाँ पर समझाना है, ठीक है ना। और यहाँ पर जन्म दर और मृत्यु दर का मतलब ये है कि एक साल में जितनी जन्म होती है, चाहे मेल हो या फीमेल, और मृत्यु जितनी होती है उसी को आपको बताना है कि जन्म दर और <clears throat> मृत्यु दर में आपको अर्थ बताना है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सात है, प्रबल जाति की परिभाषा लिखिए। ये भी दो नंबर का प्रश्न है बच्चों। मतलब यहाँ से पूछा गया जो प्रबल जाति हो, जो जाति की संख्या सबसे अधिक होती है उसे हम प्रबल जाति कहते हैं, तो उसे अपनी भाषा में लिखना है आपको, ठीक है ना। अथवा में पूछा गया सत्य शोधक समाज की स्थापना के दो उद्देश्य लिखिए। देखिए सत्य शोधक जो समाज थी ना, उनकी स्थापना हुई थी, पर वो ऐसे क्या कारण थे जिनके कारण उनकी स्थापना की गई, तो आपको ऐसे दो इनके रीजंस को लिखना है, ठीक है। अगला है बच्चों प्रश्न क्रमांक आठ, संस्कृतिकरण क्या है लिखिए, अथवा मूल और विस्तृत परिवार में कोई दो अंतर आपको लिखना है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों प्रश्न क्रमांक नौ, सामाजिक स्थिरीकरण से क्या अभिप्राय है। आप आपको यह प्रश्न दो नंबर का मिलने वाला है उत्तर इसका, ठीक है ना। तो आपको बताना सामाजिक स्थिरीकरण से आपको क्या मतलब, मतलब आपको इसे परिभाषा लिखनी है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों उसी का अथवा पूर्व ग्रह से क्या तात्पर्य। देखिए पूर्व ग्रह आपको बताना है, उसका परिभाषा आपको लिखना है, ठीक है ना। नेक्स्ट है सांप्रदायिकता की परिभाषा लिखिए। इसके लिए आपको यहाँ पर दो नंबर मिलने वाले हैं बच्चों, तो आपको बताना सांप्रदायिकता किसे कहते हैं, उसकी आपको परिभाषा यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अगला है बच्चों अथवा में पूछा गया है क्षेत्रवाद से क्या आता है। देखिए क्षेत्रवाद का आप यहाँ पर आपको परिभाषा लिखना होगा, ठीक है। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में पूछा गया बच्चों सांस्कृतिक परिवर्तन क्या है, इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। अथवे में पथ निरपेक्षता क्या है, ठीक है ना। इसमें आपको सभी में इतने में टोटल में आपको परिभाषा लिखते चलना है बच्चों, ठीक है। प्रश्न क्रमांक बारह में पूछा गया आपसे गठबंधन सरकार के दो कोई दो लाभ लिखिए। <clears throat> इसके लिए आपके यहाँ पर दो नंबर मिलने वाले हैं। तो आपको बताना कि गठबंधन सरकार जो बनती है उन उनके गठबंधन सरकारों का जो गठबंधन होता है उसमें से आप क्या क्या लाभ होते हैं, उन लाभों में आपको कोई दो लाभ को लिखना है बच्चों, ठीक है। अथवा में पूछा गया भारतीय लोकतंत्र की प्रमुख दो विशेषताएं लिखिए। देखिए लोकतंत्र तो होती है, ठीक है, आप सभी को जानते हैं लोकतंत्र, तो भारतीय लोकतंत्र की आपको उनकी दो विशेषताओं को यहाँ पर आपको लिखना होगा, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक तेरह, जहां पर आपसे पूछा गया भारत में भूमि सुधार के कोई दो संरचनात्मक परिणाम लिखिए। अथवा में पूछा गया है ग्रामीण समुदाय के कोई दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाला है बच्चों, ठीक है ना, कि ग्रामीण समुदाय में कि जो ग्रामीण में समुदाय लोग समुदाय होते हैं उनकी दो विशेषताएं आप आपको लिखनी है। ओके, नेक्स्ट है बच्चों प्रश्न क्रमांक चौदह पूछा गया है प्रतिदानात्मक आंदोलन क्या है। देखिए यहाँ पर आपसे प्रतिदानात्मक आंदोलन के बारे में पूछा गया तो लिख देंगे। अथवा में परिस्थिति का आंदोलन किसे कहते हैं, इसमें भी आपको इसका परिभाषा लिखना है, ठीक है ना। इसके लिए भी आपके यहाँ पर दो नंबर मिलने वाले हैं छात्रों, ठीक है। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक पंद्रह, समाचार पत्र उत्पादन में प्रौद्योगिकी के द्वारा आए कोई दो परिवर्तन लिखिए। इसके लिए आपको दो नंबर मिलने वाले हैं। अथवा में पूछा गया सोप ओपेरा क्या है। क्या पूछा बच्चों, सोप ओपेरा क्या है, मतलब यहाँ पर आपको सोप ओपेरा का परिभाषा लिखना होगा। प्रश्न क्रमांक सोलह में पूछा गया उपनिवेशवाद में से नए बाजारों का आविर्भाव हुआ, कोई तीन कारण लिखिए, ठीक है ना, कि उपनिवेशवाद से जो बाजारों में आविर्भाव हुआ है उनके कोई तीन कारण आपको लिखने। यहां से आपको सभी क्वेश्चंस के तीन तीन मिलने वाले होते हैं, ठीक है ना। देखिए तीन तीन मिलेंगे आपको, ठीक है। अथवा में उदारवाद से अर्थव्यवस्था पे आए परिवर्तन को लिखिए। कितने लिखना है, तीन परिवर्तन को आपको लिखना है और तीन नंबर मिल जाएंगे। औपनिवेशिक शासन से भारत में आए संरचनात्मक परिवर्तन को लिखिए, ठीक है ना। उसमें वो भी कितने परिवर्तन को लिखना है बच्चों, तीन परिवर्तन को लिखना है और तीन नंबर बन जाएंगे आपकी। अथवे में है नागरीकरण और औद्योगिकरण में <clears throat> परस्पर संबंधों पर टिप्पणी लिखिए। तो यहाँ पर आपको उसका टिप्पणी लिखना है बच्चों, तो इतना तो आप कर ही लेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक अठारह, स्वतंत्र भारत में ग्रामीण समाज में कोई तीन परिवर्तन लिखना है कि स्वतंत्र भारत से जो ग्रामीण समाज में हुआ है परिवर्तन, उनमें आपको तीन परिवर्तन को लिखना है। अतः पूछा गया भारत में किसानों की आत्महत्या के लिए उत्तरदायी कारक लिखे कोई तीन। मतलब आपको बताना है कि भारत में ऐसा क्या क्या कारण है जिसके कारण जो किसान है आत्महत्या कर रहे हैं, उन तीन कारण को लिखना है। जैसे कर्जे में दब जाते हैं, सही फसलों की उत्पादन नहीं हो पाती, इस कारण से भी कई सारे जो मजदूर होते, किसान होते, मृत्यु कर लेते क्योंकि वो कर्ज के तले दबते चले जाते हैं। इसके बाद आता है बच्चों प्रश्न क्रमांक उन्नीस, भूमंडलीकृत अर्थव्यवस्था के कोई तीन लक्षण लिखे अथवा भूमंडलीकरण किस प्रकार की संस्कृति को प्रभावित करता है आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक बीस, यहाँ पर आपसे पूछा गया है मलयास में जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत पर एक निबंध लिखिए। किस पे बच्चों, मलयास के जनसंख्या वृद्धि, नॉर्मल जनसंख्या वृद्धि पे नहीं लिखना है, बच्चे गलती कर देंगे, बट आपको गलती नहीं करना है। यहाँ पर आपको मलयास की जनसंख्या वृद्धि पर आपको निबंध लिखना है, ठीक है।
इसके बाद आता है बच्चों इसका अथवा जो है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के कोई चार कारकों का विस्तार कीजिए। मतलब भारत में जो जनसंख्या की वृद्धि होती है उनमें किन्हीं चार कारण कारक होते हैं, जो क्या क्या कारण है उनको आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक इक्कीस, सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन पारिवारिक संरचना को किस प्रकार प्रभावित करते हैं, व्याख्या कीजिए। इसके लिए यहाँ पर आपको चार नंबर मिलने वाले हैं बच्चों। तो यहाँ पर आपको जो पारिवारिक संरचना होती है तो उन संरचना को बारे में लिखना है, वही चार आप चार लाइन में लिख दोगे, मिल जाएगा चार नंबर। अथ में पूछा गया भारत में सस्ता एवं वंश के आधार पर परिवारों का वर्गीकरण लिखिए एवं उनकी व्याख्या करना है आपको, ठीक है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक बाईस, पूछा गया इसमें सामाजिक स्थिरीकरण की कोई चार प्रमुख विशेषताएं लिखिए, ठीक है। अथवा में जाति विषमताओं को दूर करने को दूर करने के कोई दो चार उपाय लिखना है। देखिए यहाँ पर चार नंबर का यह प्रश्न है, ठीक है ना। तो आपसे क्या पूछा गया, जाति जाति विषमता को दूर करने के कोई ऐसे आप चार रीजन बताएं जिससे जो जातिवाद होता है वो नष्ट हो सके, ठीक है ना। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तेईस, जो आपके ये क्वेश्चन पेपर का लास्ट क्वेश्चन है। सामाजिक आंदोलन किस प्रकार सामाजिक परिवर्तन लाते हैं, उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है। कि सामाजिक जो समाज में आंदोलन होता है वह समाज में कैसा परिवर्तन लाता है आपको बताना है। यहाँ पर आपको चार नंबर मिलने वाले हैं। अथवा में पूछा गया है निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर पहला दिएगा दलित आंदोलन और दूसरा जनजातीय आंदोलन। तो आपको इन दोनों इन दोनों टॉपिक पे टिप्पणी लिखना है। क्या करना है, इन दोनों टॉपिक पे आपको टिप्पणी लिखना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपके मैंने पूरे क्वेश्चंस करा दिए हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं जो इसका आंसर शीट है आपको इसके बाद एक नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी, ठीक है ना, जहां पर आपको इन सभी क्वेश्चंस का हम पूरा सॉल्व भी कराएंगे, ठीक है ना। तो आप सभी को करना क्या है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना है, ताकि जैसे ही इसके आंसर शीट की वीडियो यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप अपने एग्जाम की तैयारी, परीक्षा की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाए। तो जल्दी से बच्चों वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। और साथ ही साथ बच्चों आपको बता दूं, इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो अपने दोस्तों पे शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि अभी तो मैं आपको सेट ए का क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं। फिर इसके बाद मैं आपको सेट बी का, सेट सी का एंड सेट डी का भी सभी सेट्स के क्वेश्चन पेपर को पूरा फुल टू फुल सॉल्व कराने वाला हूं। तो आपको करना क्या है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।